हाय फ्रेंड्स, आज की वीडियो में अगेन एक कमेंट ही है और उस कमेंट का आंसर दूंगी मैं। आ, इन्होंने एक कमेंट में लिखा है कि दी जब Apka Partner कहे कि फ़िलहाल मुझे कुछ एक्सपेक्टेशन, मुझसे कुछ एक्सपेक्टेशन मत रखो, तो तब हम कैसे रिएक्ट करें और कौन सी टेक्निक करें और ऐसा वो क्यों बोलते हैं? प्लीज़ दी, प्लीज़ <laughs> इनका भी रिप्लाई करें। श्योर मैं कर रही हूँ डियर। सबसे पहली बात कि जब भी आपके पर्सन से आपको ये रिस्पॉन्स मिलता है कि मुझसे अभी फ़िलहाल कोई एक्सपेक्टेशन मत रखो, राइट, तो इस टाइम पे आप क्या समझोगे? इस टाइम पे सिंपल इतना कि एक सबसे पहला आपको उनको और टाइम देना है, ठीक है। आपको जो प्रेजेंट का टाइम चल रहा है उसको एक तो बीत जाने देना है। दूसरी बात का ध्यान आपको ये रखना है कि आपको उनको Love Vibration कंटिन्यूअस भेजना, भेजते ही रहना है, ताकि आपके लिए जो फीलिंग है उनके हार्ट में, दिल में, वो गहरी हो, ठीक है। जब तक उनको इस चीज़ का एहसास नहीं होगा दैट वो आपके बिना मुँह आगे बढ़ नहीं सकते Life में, आपके साथ ही उनका सब कुछ है, तब तक वो आपके लिए काम करेंगे कैसे, ठीक है। तो ये फीलिंग का गहरा करना आपको बहुत ज़रूरी है, ठीक है। इसके अलावा आप रेड तारा मंत्र करें। रेड तारा मंत्र ऐसा मंत्र होता है कि अगर आप जब उसकी चैंटिंग स्टार्ट कर देते हो तो आपके पार्टनर के मन में अगर कोई ऐसी कोई नेगेटिव बात भी है अगर आपको लेके, तो वो ख़त्म होगा, ठीक है। या किसी और के इफ़ेक्ट में अगर वो है तो वो भी ख़त्म हो जाता है। रेड तारा मंत्र में दो मंत्र हैं, ओम कुरुकुले हिरी सोहा और दूसरा है ओम तारे तम सोहा। तो मैं अगर पर्सनली बोलूँ तो आप ओम कुरुकुले ह्री सोहा का चैंट करिए, ब्रह्म मुहूर्त में कर सकते हैं, बहुत अच्छी बात है। मेरी जो चैंटिंग है उसके थ्रू करेंगे तो वो ज़्यादा मिराकुलस है, इसलिए क्योंकि वो Meditation मोड में है। और हम किसी भी चीज़ को जब Meditation मोड में जाकर के प्रेयर्स या फिर आ, कोई मंत्रों की चैंटिंग करते हैं तो वाइब्रेशंस काफ़ी हाई होती हैं एंड आप कनेक्ट हो जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा आपको अपना Self Love रेज करना है इस सिचुएशन में जब आप देख रहे हैं कि आपके पर्सन का इतना इंटरेस्ट नहीं है आपकी तरफ, ओके, उन्होंने अपनी एक्सपेक्टेशन अभी आपसे, आपके लिए उतनी नहीं बढ़ाई है, उस टाइम पे आपको अपनी अट्रैक्शन पावर्स रेज करनी है और वो सिर्फ आपके Self Love से होगा। आप रात दिन अगर ये सोचने में लग जाओगे कि उनकी, उन्होंने बोला है मुझसे एक्सपेक्टेशन ही मत रखो तो मतलब मेरी कोई वैल्यू नहीं है या मेरे लिए उनके पास टाइम नहीं है, तो वैसी वाइब्रेशन रिलीज़ करना शुरू करोगे। अपने आप को डिग्रेड मत करना, उनकी बातों से अपने आप को बिल्कुल भी डी वैल्यू करने की ज़रूरत नहीं है कि मेरी कोई वैल्यू नहीं है तभी तो उन्होंने ऐसा बोला है, ऐसा नहीं। आप अपने उस टाइम पे अपने Self Love को इतना रेज करो, खुद को इतना हाई करो। आपने अगर अपनी अट्रैक्शन पावर्स बढ़ा ली, वैल्यू बढ़ा ली, तो आपके पर्सन जो ये बात बोल रहे हैं कि मुझसे कुछ एक्सपेक्टेशन मत रखो, वो आपकी एक्सपेक्टेशन से बढ़ के काम करना शुरू करेंगे आपके लिए। सो, ये कुछ बातें आपको बहुत ध्यान रखनी है। इसके साथ एक टेक्निक मैं यहाँ पे ऐड ऑन कर रही हूँ आप लोगों के लिए। इस सिचुएशन में जो लोग हैं उनको स्टिकी किस स्पेल ज़रूर करना है। ओके एंड बहुत सारे लोगों ने जिन्होंने ये स्पेल किया है उन्होंने अपने रिलेशनशिप में चेंजेस देखे हैं। तो ये जो स्पेल है स्टिकी किस स्पेल, जिसमें कि आपको हनी की ज़रूरत होती है, मोमबत्ती की ज़रूरत होती है, एनवलप की ज़रूरत होती है, एक पेपर की ज़रूरत होती है जिस पे आप लिखते हैं। ये स्पेल मैंने करके दिखाया हुआ है एक वीडियो में, बिल्कुल प्रैक्टिकल, ताकि आप आसानी से कर पाएँ। ठीक है, बहुत ध्यान से करिएगा। और उस, उसका, उस वीडियो का मैं यहाँ पे एंड स्क्रीन लगा दूंगी इस वीडियो के बाद, तो आप उस वीडियो को चला के देख सकते हैं कि वो स्टिकी के स्पेल आपने कैसे करना है। और वो बहुत हेल्पफुल है, मैं माइंडेड मैं बोल रही हूँ। आप उसको एक बार कर सकते हैं, आप चाहें तो उसको थोड़े दिन के बाद फिर से रिपीट कर सकते हैं, वो आपको हेल्प करेगा। ठीक है, और ये जो इनका लास्ट में जो लाइन इन्होंने लिखा है कि और ऐसा वो क्यों बोलते हैं, ये कारण सिर्फ आपके रिलेशनशिप में जो स्ट्रेंथ चाहिए वो स्ट्रेंथ की कमी है, दूसरा आपके अट्रैक्शन पावर्स की कमी है, आपके Self Love की कमी है। आप में इतनी अट्रैक्शन पावर होनी चाहिए कि आप अपने पर्सन के साथ दुनिया की हर खुशियों को अट्रैक्ट कर पाओ। किसी को भी आपसे ये कहने की ज़रूरत नहीं है कि आप मुझसे एक्सपेक्टेशन मत रखो, ठीक है, उनकी एक्सपेक्टेशन ही आप होनी चाहिए। इतना ज़्यादा आप अपने आप को रेस करना है आप लोगों को, ठीक है। तो हाँ, ये सारी चीज़ों का ध्यान रखिए। स्टिकी के स्पेल मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है इस वीडियो के रिप्लाई में, वो आपने करना ही करना है। Love Vibration के साथ Self Love को रेस करना है, रेड तारा Mantra करना है। ये अगर कर लिया तो ये जो आपने कमेंट में प्रॉब्लम बोली है ये 21 डेज़ के अंदर अंदर ही ख़त्म हो जाएगी, आपको चेंजेस नज़र आएंगे अपने रिलेशनशिप में। सो आई होप कि ये आंसर आपको सेटिस्फाई करे, एंड सेटिस्फाई भी क्या, लेकिन हाँ आपको चेंजेस अपने रिलेशनशिप में नज़र आएंगे। So that's all guys, thank you so much and God bless you all.